प्रिय छात्र, अहमपि त्वं दशम कक्षाया एकादश पाठ पठामि। त्वं ध्यानेन शृण्वन्तु। तस्य नाम्ना यस्य जननम तस्य मरणम। चलो आइए देखते हैं ग्यारहवा चैप्टर, यस्य जननम तस्य मरणम, मतलब जिसका जन्म है उसका मरण भी है। अस्ति वित्तदास नामो प्रभूत लोभ समृद्ध कचित वणिक जन। वित्तदास नाम का बहुत ही लोभी, समृद्ध और कोचित मतलब कोई व्यापारी व्यापारी था। तस्य उसका कुटना नाथाबिद वैश्य प्रातिवेशिक आसित, मतलब उसका कुटनाथ नाम का एक व्यापार प्रातिवेशिक मतलब पड़ोसी, वैश्य व्यापारिक पड़ोसी पड़ोसी भी था। एकदा कुटनाथेन, एक दिन कुटनाथ चिंतित, यद चिंतित हुआ, यद वित्तदास धनिको अपि लुप्त वर्तते। और एक दिन कुटनाथ चिंतित हुआ, वित्तदास धनवान है और लोभ लुप्त वर्तते, लोभी है, मतलब लालची है। अतन केना उपायन मया, मया असो वंचनीय, तो इसलिए कौन से उपाय से मैं इसको वंचनीय मतलब ठग लूं, इसको ठग लूं। एवं विचार्य, ऐसा सोचकर कुटनाथ एकदा वित्तदास से गृह उपगम्य, ऐसा सोचकर कुटनाथ वित्तदास के गृह में उपगम्य मतलब गृह घर के पास में जाता और कहता है, वो श्रेष्ठ अरे श्रेष्ठ इंसान, अस्माकम बहु कुटुंबीजना, अस्माकम मतलब हमारे, बहु मतलब बहुत सारे कुटुंबीजन, हमारे बहुत सारे कुटुंबीजन स्व आने वाले दिनों में अतिथि भविष्यति मतलब मेहमान बनने वाले हैं। तेसामर्थ उसके लिए भोजनादि निर्माण है मतलब भोजन बनाने के लिए कानीचित मतलब कुछ पात्राणी मतलब बर्तन कृपया मयम यच्छतु मतलब कृपा करके मुझे कुछ बर्तन दो। परस्वम तानी प्रत्यर्षयामि मतलब आने वाले दिनों में मैं तुम्हें प्रत्यश्यामी मतलब वापस लौटा दूंगा, ऐसा कुटनाथ ने वित्तदास को कहा। प्रातिवेशिक धर्म पावन, और प्रातिवेशिक मतलब प्रातिवेशिक मतलब पड़ोसी के धर्म के भाव से वित्तदास कुटनाथ है पात्रणी प्रायच्छत, मतलब वित्तदास ने कुटनाथ को बर्तन प्रायच्छत मतलब दिए। पात्रोपयोग वसाने, पात्रोपयोग वसाने मतलब बर्तनों का योग्य उपयोग हो जाने पर कुटनाथ पात्राणी प्रतेतु प्रतेतु वित्तदासम गृहमगच्छत, मतलब कुटनाथ बर्तन को वापस लौटाने के लिए वित्तदास के घर पे घर के घर में घर के पास में वो जाता है। ते पात्रे पात्रे सह ते पात्रे सह कुटनाथ अन्यानि कानिचित् लघूनि नूतनानि पात्राणि अपि तत्र स्थापितवान्। उसने क्या किया कि उस जो उसके जो विद्यादास के जो बर्तन थे, उसके साथ कुटनाथ ने अन्यानपि मतलब अन्य अन्य कुछ लघु मतलब छोटे और नए बर्तन भी उसके साथ स्थापित मतलब रख दिए। और लघुना नूतनाना पात्राण दर्शन और लघु मतलब छोटे और नए बर्तन बर्तन को देखकर विस्मित होकर, आश्चर्यचकित होकर विददासम कुटनाथम पूछे कुट विस्मित होकर विददास कुटनाथ को पूछता है, वो वैसे, अरे वैसे मतलब भाई के समान अरे भाई एतानी पात्राणी मम न संति, ये बर्तन मेरे नहीं है। कुटनाथ अकथयत, कुटनाथ ने कहा, मित्र यानी पात्राणी भवता, मित्र तुमने जो बर्तन तुम्हारे, ये जो तुम्हारे बर्तन है, मित्र जो तुम्हारे बर्तन थे, तुमने जो दत्तानी, वो जो तुमने मुझे दिए थे, तानी मम गृहे रात्रो प्रसूतानी, वही बर्तन मेरे घर में उसका, ये नए बर्तन का उसका जन्म हुआ है। एतानी लघुनी नूतनानी पात्राणी भवत पात्राणामापत्य संति, मतलब ये जो छोटे और नए जो बर्तन है वो तुम्हारे पात्रण मतलब तुम्हारे जो बर्तन है उसके अपत्य ने अपत्य ने अपत्यानि संति, अपत्य मतलब उसके बच्चों के समान है। अपत्य रूपेण और अपत्य मतलब बच्चों के समान नूतनानि पात्राणि संप्राप्य, और ये नए और बर्तनों को प्राप्त करके विद्यास प्रसन्न जातम, मतलब विद्यास बहुत ही खुश होता है। व्यतीतेषु व्यतीतेषु मतलब कुछ दिनों के बीतने के बाद दिवसेषु कुटनाथम पुनरपि विद्यास पात्रम प्रथयत, मतलब विद्यास कुछ दिनों के बीतने के बाद फिर से कुटनाथ विद्यास के पास पात्रण पार्थे मतलब बर्तन मांगने के लिए प्रार्थना करता है, मांगता है। और प्रदीप्य प्रदीप्य पात्रेभ्य मतलब जितने बर्तन दिए उससे भी अधिक अधिकाना पात्राणा लाभो भविष्यति, मतलब ज्यादा बर्तन का लाभ होगा होगा। इति दुर्मत्या प्रेरित विद्यास, ऐसे दुष्ट बुद्धि वाले कुटनाथ से प्रेरित होकर विद्यास ने तस्मै सर्वाणी इष्टानि पात्राणि दत्तवान, मतलब उससे प्रेरित होकर विद्यादात ने उसे ज्यादा नए बर्तन उसको दिए। व्यतीतोपि एक मासे यदा कुटनाथ पात्राणि न प्रतितवान, और एक एक महीना बीतने के बाद भी कुटनाथ ने पात्राणि न प्रतितवान प्रतितवान मतलब कुटनाथ ने जो बर्तन वापस नहीं लौटाए, जैसे तदा चिंतित चिंतामापन मतलब चिंतित होकर वितना विद्दास कुटनाथम गृह कृत्वा चिंतित होकर विद्दास कुटनाथ के घर पे जाता है और स्वकीय यानी पात्राणि याचत मतलब अपने बर्तन को वापस मांगता है। कुटनाथ शासकों में कहता है और कुटनाथ दुखी होकर कहता है, भवत सर्वाणी पात्राणि भवत सर्वाणी पात्राणी मृतानी, तुम्हारे जो बर्तन जो थे वो सभी जिसका उसका मरण हो गया है। विद्दास कोपाविष्टम, और विद्दास गुस्से में आकर सन अकथ्य कहता है, एवं कथम भवेत, ये ऐसा कैसा हो सकता है? भोवचक, अरे ठगने वाले, त्वम मिथ्यावत्सी, तुम झूठ बोल रहे हो। निर्जीवना पात्रण मरण कथन संभवती, निर्जीव मतलब निर्जीव निर्जीव पात्रों का, निर्जीव पात्रों का मरण कैसे संभवित हो सकता है? कुटनाथ धैर्य अवलंब्य, कुटनाथ धीरज पूर्वक और शांता शांत वचसा, शांति से वचन से अवदत कहता है, महोदय महोदय, यदि पात्राणा जन्म भवति, यदि पात्रों का जन्म होता है, तही तेसा मरण अपि भवति, उसका मरण भी होता है। पूर्व जातानी पात्राणी भवत, पूर्व तुमने जो मुझे बर्तन दिए थे, भवत गृह विलसति, वो मेरे घर में उनका जन्म हुआ था। यानी पात्राणी भवती दत्तानी, अभी जो तुमने जो बर्तन दिए थे, तानी मम गृहे मृतानी, उसका मेरे घर में मरण हुआ है। तत्र हम की कर्तु समर्थ, तो मैं क्या कर सकता हूँ? पश्यम, देखो, जन्म भवती पात्राणा मरण संशय कथम, पात्रों का अगर जन्म होता है तो मरण होने में उसमें शंका ही क्या है? जगति समुत्पन्नम नश्यति सर्वथा ध्रुवम, जगत में जिसका उत्पत्ति होती है ऐसा उसका नाश भी होता है। तो इसी तरह आपका ये ग्यारहवा चैप्टर खत्म होता है। कुटनाथ ने कूटनीति से नीति से कैसे विद्दास को ठग लिया, तो यहाँ आप स्टोरी में देख सकते हो। इसका ट्रांसलेशन आपको अपनी नोटबुक में अवश्य लिखे और उसको लर्न भी अवश्य कर ले।